Hello friends, wscube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले एक और नए टाइप के पैटर्न को। तो फ्रेंड्स, आज का जो मेरा पैटर्न है आप देख सकते हैं स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है। मुझे यहाँ पे क्या करना है फ्रेंड्स, वी शेप में कुछ नंबर्स को प्रिंट करना है। आप देख सकते हैं रो नंबर वन में वन और नाइन पे मैं प्रिंट करने वाला हूँ। आप देख सकते हैं कॉलम जो है आपके पास, यहाँ पर मेरे पास ये फर्स्ट कॉलम है। फर्स्ट कॉलम पे प्रिंट करूंगा, सेकंड पे स्पेस, थर्ड पे स्पेस, फोर फाइव सिक्स सेवन eight और नाइन। नाइन पे जाकर के मैंने फिर यहाँ पर एक नंबर को प्रिंट किया है। ऐसे फ्रेंड्स, इसके अलावा मैं क्या कर रहा हूँ, नेक्स्ट देखेंगे आप यहाँ पे टू और एट पे प्रिंट कर रहा हूँ, थ्री सेवन पे प्रिंट कर रहा हूँ, फोर और सिक्स पे प्रिंट कर रहा हूँ और ऐसे ही फाइव पे भी मैं यहाँ पर प्रिंट करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, इसमें मैं करूँगा क्या, लॉजिक क्या है? लॉजिक ये है कि मुझे यहाँ पर टोटल कितनी रो को प्रिंट करना है, आप एक बार वो देखेंगे। रो है one two three four five, total कितनी रो है मेरे पास यहाँ पर फाइव रोज है, ठीक है। अच्छा, फाइव रोज के अंदर कॉलम्स कितने हैं, तो एक से लेकर के नौ तक आपको यहाँ देखना है। नौ तक मैं ले रहा हूँ, वैसे मैंने टेन तक बना रखे हैं। तो मैं जो प्रिंट करूंगा वो किसको करने वाला हूँ, वन और नाइन को। तो फ्रेंड्स, ये जो कॉलम है, इस कॉलम को मैं ऐसे कंपेयर करूंगा तो मैं क्या करूंगा, दो वेरिएबल्स लेके चलूंगा, ठीक है। एक वेरिएबल्स रखूंगा यहाँ पर, दूसरी वेरिएबल्स रख दूंगा यहाँ पर, सपोज एक्स और वाई। तो यहाँ पर ना, ये नहीं कि जहाँ वन है वहां पर मैं रख दूंगा एक्स और जहाँ नाइन है वहां रख दूंगा मैं वाई को। अच्छा देखिए, इसके बाद क्या होगा, एक्स को मैं इंक्रीज कर दूंगा और नाइन को मैं यहाँ पे जो वाई है उसको मैं डिक्रीज कर दूंगा। फिर ये इंक्रीज होगा, ये डिक्रीज, इंक्रीज, डिक्रीज, और इस तरीके से दोनों यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर लास्ट में फाइव को प्रिंट कर देंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से जो है हमारा लॉजिक होगा। मैं क्या करूंगा, यहाँ पर आर और सी दो वेरिएबल्स लेके चलूंगा, रो कॉलम, और साथ में दो वेरिएबल लेके चलूंगा जो वन और नाइन के पोजीशन पे सेट करूंगा, और उसके बाद एक को इंक्रीज और एक को मैं डिक्रीज करता हुआ चलूंगा, ठीक है। इसके अलावा मैं यहाँ एक और एक्स्ट्रा वेरिएबल लेके चलूंगा जिसका नाम एन होगा, जिसकी वैल्यू मैं फाइव कर दूंगा। तो आप इसको one two three four five five तक लेके जाना चाह रहे हैं, इसलिए आप चाहते हैं अगर टेन कर देंगे तो वन से लेकर के टेन टाइम्स तक चलता जाएगा, ठीक है। तो कुल मिला के मैं यहाँ पर फ्रेंड्स फाइव अलग अलग वेरिएबल्स को यूज लेने वाला हूँ। देखते हैं आखिर इसका कोड क्या होगा, इसका लॉजिक क्या है। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, सबसे पहले एक हेडर फाइल को इंक्लूड करूंगा, लिखूंगा hash include S T D I O dot H. इस टाइप से फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, हेडर फाइल को इंक्लूड कर दिया, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पर मेन फंक्शन शुरू कर दूंगा और मेन फंक्शन के अंदर मुझे कुछ काम करना है। चलिए लास्ट में जाके मैं लिख देता हूँ एक बार रिटर्न जीरो, जो हम लोग हमेशा लिखते हैं, ठीक है। इसके अलावा फ्रेंड्स मुझे यहाँ पे क्या करना है, वेरिएबल चाहिए आर और सी, रो और कॉलम के लिए, ठीक है। एक और वेरिएबल लूंगा एन नाम की, जिसमें स्टोर कर दूंगा मैं फाइव, क्योंकि मेरा ये जो लूप है वो फाइव टाइम तक चलने वाला है। अगर आप टेन कर देंगे तो टेन टाइम तक चल जाएगा। तो मैंने पूरा का पूरा जो लूप है वो इस एन के ऊपर डिपेंड कर रखा है, ठीक है। इसके अलावा फ्रेंड्स मेरे पास कुछ और वेरिएबल्स चाहिए, एक मुझे चाहिए पी एक्स और एक मुझे चाहिए पी वाई, ठीक है। दो वेरिएबल्स लेने वाला हूँ।
X की वैल्यू को फ्रेंड्स मैं यहाँ पर सेट करने वाला हूँ वन से, p x equals to one से, ठीक है। और पी वाई की वैल्यू को मैं अगर चाहूँ तो डायरेक्ट नाइन लिख सकता हूँ, ठीक है। डायरेक्ट नाइन का मतलब क्या होगा, क्योंकि मेरा फर्स्ट और उसके अलावा आप देखेंगे तो लास्ट वाला जो था नाइन से शुरू हो रहा था प्रिंट होना, ठीक है। तो ये आउटपुट तो आपका सही आएगा, लेकिन अगर आप यहाँ पर फाइव की जगह सिक्स कर देंगे, सेवन कर देंगे, आप टेन टाइम्स तक चलाना चाहते हैं तो वहाँ पे पी वाई जो है आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, पी वाई इक्वल्स टू कर देता हूँ एन इंटू टू, यानी अगर अगर हम लोग अभी देखें एन इंटू टू कितना हो गया, टेन माइनस वन, ठीक है, आपका हो गया ये नाइन। तो इस टाइप से फ्रेंड्स हमने क्या कर दिया, अपनी वेरिएबल्स को सेट कर दिया, बस अपन को लूप चलाना है। तो मैं लूप चलाऊंगा फॉर आर, आर वन से शुरू होगा, r is less than equals to n करता हूँ, फाइव नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है। और उसके बाद मैं क्या कर दूंगा, आर आपका प्लस प्लस। तो फ्रेंड्स इस टाइप से आपका रो का ये लूप था, इसके अंदर आपको क्या करना है, एक कॉलम का लूप और चलाना है। तो मैं क्या कर दूंगा, for c, c equals to set करना है वन से, c is less than और इक्वल्स टू, अब कहाँ तक जाना है आपको, तो आप लिख देंगे एन इंटू टू, क्योंकि मैक्सिमम अपन इसको टेन टाइम्स तक लेके जाने वाले हैं। और उसके बाद सी आपका हो जाएगा प्लस प्लस। अच्छा, इसके बीच में मुझे क्या करना है, वन और नाइन पे ही तो प्रिंट करना है, तो मैं यहाँ एक कंडीशन डालूंगा, क्या लिख दूंगा, if c equals to equals to p x अगर होता है, एक तो यहाँ पर ये कंडीशन थी, दूसरा अगर आपके पास c equals to equals to p y होता है, दूसरी कंडीशन ये। सिर्फ इन दो जगह अपन को क्या करना है, तो इन दो जगह पे जो है वो मैं जाके के प्रिंट करने वाला हूँ, ठीक है, प्रिंट एफ। अब क्या प्रिंट एफ करना है, तो आप यहाँ पर प्रिंट करने वाले हैं परसेंटेज डी, और उसके बाद आपके जो भी सी की वैल्यू है, क्योंकि सी जो है आप अभी देख सकते हैं पहले वन पे प्रिंट करेगा, फिर बीच में ब्लैंक मुझे चाहिए, फिर जब नाइन पे जाएगा तो नाइन को मुझे प्रिंट करवाना है, ठीक है। तो x और y की वैल्यू जब c जो है x पे सेट होगा यानी वन पे और नाइन पे आएगा, तब वो मुझे दो वैल्यूज को प्रिंट करवाना है, बाकी कुछ नहीं करना है, ठीक है। बाकी जो भी आपके पास है तो उसमें आप क्या करेंगे, प्रिंट एफ, और प्रिंट एफ में जाके क्या कर देंगे, सिर्फ एक एक्स्ट्रा स्पेस, ब्लैंक स्पेस आपको डाल के छोड़ना है, बस ये काम हो गया। अच्छा फ्रेंड्स, अब आपका जो पी एक्स है उसको आपको आगे बढ़ाना है नेक्स्ट रो के लिए, ठीक है, और जो आपका पी वाई है उसको क्या करना है, पीछे लेके आना है आपको, और साथ में आपको एक न्यू लाइन और प्रिंट करनी है, जैसे फर्स्ट रो का काम हो जाएगा तो न्यू लाइन आपको आना है, तो आप क्या कर देंगे, स्लैश एन। इस टाइप से फ्रेंड्स आपका जो काम है वो कंप्लीट हो चुका है। बस मैं एक्स्ट्रा स्पेसेस को रिमूव कर देता हूँ ताकि हमारा पूरा प्रोग्राम एक साथ दिखाई देगा। इस टाइप से फ्रेंड्स हमारा ये जो प्रोग्राम है वो कंप्लीट हो चुका है। बस मुझे एफ इलेवन की को प्रेस करना है, आप देखेंगे आपका आउटपुट जो है वो बिल्कुल वैसा ही आया जैसा हम लोग चाहते थे। फर्स्ट पे क्या देख सकते हैं, वन और नाइन, नेक्स्ट पे हमने एक्स और वाई को इंक्रीज और डिक्रीज किया, एक्स टू पे आ गया था, वाई आपका एट पे आ चुका था, नेक्स्ट रो के लिए एक्स जो है थ्री पे आ चुका था, वाई सेवन पे आ चुका था, नेक्स्ट रो में आपका एक्स फोर और वाई आपका सिक्स हो चुका था, नेक्स्ट रो में दोनों की वैल्यू फाइव हो चुकी थी और अपना प्रोग्राम इतना ही चलने वाला। तो इस टाइप से फ्रेंड्स हमने जो है आज एक और नए टाइप के पैटर्न को डिस्कस किया है। ऐसे फ्रेंड्स आगे की वीडियो में हम लोग और अलग अलग टाइप के पैटर्न को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद।